दोस्तों नमस्कार, मैं sandeep kumar अपने इस Video सेशन में आप सभी का स्वागत करता हूं। इस Video में हम आज की परिस्थिति में जो बड़ी समस्या उत्पन्न हुई पड़ी है COVID-19 को लेकर, हम उन्हीं पर बात करेंगे और हम जानने समझने का प्रयास करेंगे कि इस अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन का पिछले कुछ दिनों में दुनिया और साथ ही हमारे ऊपर क्या दुष्प्रभाव पड़ा है, वर्तमान में पड़ रहा है और आने वाले समय में संभवतः कैसे कैसे दुष्प्रभाव पड़ने वाले हैं, और साथ ही हम इन दुष्प्रभावों को इंडिविजुअल लेवल पर कैसे हैंडल करें और वर्तमान और भविष्य को न केवल मैनेज करें बल्कि थ्राइव करें। दोस्तों, मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आप इस Video में अंत तक बने रहें और अगर ये Video पसंद आए तो न केवल इसे लाइक करें बल्कि शेयर भी करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपदा की इस घड़ी के शुरुआती दौर से ही मेरे मन में ठीक आप ही की तरह कई हिला देने वाले सवाल उठते रहे हैं और मन आशंकाओं के बादलों से घिरा रहा है। लेकिन मैं इस दौरान उन सवालों के पुख्ता जवाब तलाशता रहा। चीज़ें थोड़ी-थोड़ी अब क्लियर हो रही हैं तो सोचा उन सवालों और उनसे जुड़े जवाब आपसे साझा करूं। सो बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। सबसे पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट सवाल, क्या कोरोना फैमिली का ये नया virus COVID-19 human made biological weapon है और क्या ये मैनकाइंड के लिए अब तक का सबसे बड़ा थ्रेट है? क्या इससे दुनिया के ज़्यादातर लोग मरने वाले हैं? दोस्तों, इन तीनों सवालों का जवाब है बिल्कुल नहीं। अब तक के उपलब्ध जानकारियों के मुताबिक न ही ये मैन मेड बायोलॉजिकल वेपन की तरह प्रतीत होता है, न ही इस वायरस के प्रभाव से दुनिया के ज़्यादातर लोग मरने वाले हैं। अब तक के आंकड़ों के मुताबिक COVID-19 की मोर्टेलिटी रेट यानी मृत्यु दर 2 से 3% है और जैसे जैसे जांच का दायरा बढ़ेगा इसके और भी कम होने की संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं और साथ ही इसके फैलने का दर ट्रांसमिशन रेट 2.2 टू 2.4 यानी COVID-19 से प्रभावित व्यक्ति 2 या 3 व्यक्तियों को इन्फेक्ट कर सकता है। यही वजह है कि अब इस वायरस की तुलना सामान्य फ्लू वायरस से होने लगी है। दुनिया के कई बड़े डॉक्टर्स ने तो काफ़ी पहले ही शुरुआती आंकड़ों के अध्ययन के बाद इस बात की पुष्टि कर दी थी, जिनमें भारत के renowned doctor doctor B M Hegde और स्वीडन के प्रोफेसर जोहान जीसेक शामिल हैं। दोस्तों, Dr. B. M. Hegde Bharat के एक काफ़ी सीनियर डॉक्टर और पद्म भूषण अवार्डी हैं और वहीं प्रोफेसर जोहान जीसेक जो दुनिया के सीनियर मोस्ट एपिडेमियोलॉजिस्ट हैं, chief scientist of the European Centre for Disease Prevention and Control, इसके साथ ही doctor Giesecke director general of W H O के एडवाइज़र भी हैं। इन दोनों डॉक्टर्स ने अपने अपने लाइव इंटरव्यूज़ में यहाँ तक कहा है कि COVID-19 एक माइल्ड टू मॉडरेट डिजीज़ है जिससे इन्फेक्टेड ज़्यादातर लोगों को तो इसके होने का पता तक नहीं चलेगा। They will remain normal. Doctor Giesecke ने तो COVID-19 की मोर्टेलिटी रेट को इन्फ्लुएंजा के मोर्टेलिटी रेट 0.1% तक सीमित हो जाने की बात कही है। मैं चाहता हूं कि आप इनके द्वारा ही सुनें। मैं इन दोनों ही डॉक्टर्स के इंटरव्यू के उन हिस्सों को आपके साथ साझा कर रहा हूं, आप इन्हें ध्यान से सुनें।
Uh, so the first question that I want to ask is, uh, so coronavirus has existed for centuries like all other viruses. So why the sudden virulence that we are seeing now?
That's because China has created this myth saying that it's a, it's a killer. So people got frightened.
A question about transmissibility, which I was thinking on. So the previous, uh, epidemics, like say measles or polio, their transmissibility was very high. Compared to that, coronavirus transmissibility is quite low. So even, even in this situation, why is there so much panic then?
Yeah. People panic because people are not, you know, are not given the correct information.
Okay.
Some of the media frightens people.
Right.
If you look at the television, you will get frightened because they, they keep on saying it's a, it's a killer that's coming to eat you up and all.
Right. So, so, uh, there are, uh, uh, reports that 90% of people who actually fall, uh, sick with coronavirus have only mild to moderate symptoms and they recover fine.
That's right. You know, the mortality is so low, it is just 2%.
So in,
It's not a big thing at all.
okay. Uh,
Nothing to worry.
Um, I'm delighted that today we are joined down the line from Sweden by um, Dr. Johan Giesecke. Um, uh, Dr. Giesecke, thank you so much for making the time today.
My, my pleasure.
So if I can give you, you help me a little bit here, but uh, you trained originally at the London School of um, Tropical Medicine, is that right?
No, uh, it started before that, actually. I used to be an infectious disease clinical doctor and worked a lot with AIDS patients during the 1980s. And that's what put me into epidemiology. And then I spent one year or two years at the London School of Tropical Medicine in the early 90s. And then I came back to Sweden, and then I became state epidemiologist for Sweden, which means having control over all the infectious diseases.
Um, and you're also, you then, you then became chief scientist at the European Centre for Disease Control.
Yep.
Um, there's been a lot of confused thinking and a lot of confusion about what the correct response to a threat such as COVID-19 should be. Um, and I just wanted to begin by getting your kind of summary thoughts.
The measures we should take against the pandemic should be evidence-based. And when you start looking around for the measures that are being taken now by different countries, you find that very few of them have the shred of evidence base.
So, so what, you know, I mean, I guess it, it comes down to some degree of speculation, but what's your impression of, of, of how serious the disease is, um, and what kind of fatalities we would be looking at if we had a more moderate or more mitigated approach? So when you say it's a usually quite mild disease, are, are you, what do you mean by that?
That most people who get it will never even notice they were infected.
So does that mean that you think the actual fatality rate of this disease is, is much lower than the numbers that have been talked about?
Much, much lower.
So do you have, uh, have you made any speculations as to what sort of um, zone the real fatality rate might be in?
Uh, I think it will be like a severe influenza season, the same as, uh, which would be on the order of 0.1% maybe.
दोस्तों, अगर आप इन डॉक्टर्स के पूरे interview को देखना चाहते हैं तो मैंने इनका Video लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप उन लिंक्स पे क्लिक करके पूरी Video देख सकते हैं। तो अब ये सवाल उठता है कि क्या ये लॉकडाउन करने का निर्णय गलत है? दोस्तों, इस पर अलग-अलग एक्सपर्ट्स की अलग-अलग राय है, लेकिन मेरी समझ से इनिशियल स्टैटिस्टिक के हिसाब से लॉकडाउन का निर्णय बिल्कुल सही था। शुरुआती दौर में इस वायरस से होने वाले मौतों के अनुमान, जो एजम्पशन हमारे पास था, वो भयावह था। साथ ही इसका ट्रांसमिशन रेट भी काफ़ी ज़्यादा लग रहा था। ऐसे में सरकारें अगर लॉकडाउन नहीं करती और वो आंकड़े सच होते तो हालात बेकाबू हो जाते। यही वजह है कि तत्काल लॉकडाउन से बेहतर प्रिवेंटिव मेजर कोई दूसरा नहीं हो सकता था। इस लॉकडाउन का एक दूसरा पहलू भी है। चूँकि लॉकडाउन से ट्रांसमिशन कम से कम होगा तो ये लॉकडाउन टाइम बाइंग का एक अच्छा तरीका है, जिससे सरकार हेल्थ सिस्टम को प्रिपेयर कर सके और लूप होल्स पर काम कर सके। और चूँकि लॉकडाउन के दौरान ट्रांसमिशन को कम से कम रखा जा सकता है, तो ऐसे में कम से कम रिस्क पर आंकड़ों का अच्छे से विश्लेषण हो पाएगा, जिससे आने वाले समय में तैयारियां बेहतर हो सकेंगी। अब सवाल है कि ये लॉकडाउन कब तक यूं ही चलता रहेगा? दोस्तों, इसका कोई स्पष्ट जवाब तो अब तक नहीं है कि लॉकडाउन आगे कितने दिनों या महीनों तक चलेगा, लेकिन एक बात स्पष्ट है कि जब तक COVID-19 के मोर्टेलिटी रेट और ट्रांसमिशन का ग्राफ नीचे नहीं जाता, लॉकडाउन की संभावना बनी रह सकती है।
लेकिन गुड न्यूज़ ये है कि कई एक्सपर्ट ये मानने लगे हैं कि अब कोविड के ग्राफ फ्लैटन होने लगे हैं। हालांकि जिस प्रकार के न्यूज़ हम तक पहुंच रहे हैं, इससे ये प्रतीत होता है कि कोविड से इन्फेक्टेड लोगों की संख्या दिनों दिन बढ़ रही है, लेकिन आंकड़े काफ़ी पेचीदा होते हैं, यानी एक्सपर्ट इन आंकड़ों को अलग तरह से देखते हैं। मैं कोई आंकड़ों का एक्सपर्ट तो नहीं, पर जिस प्रकार मैंने इसे समझा है, मैं उस लेमैन लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। उदाहरण के तौर पर मान लो पहले दिन के टेस्ट से 50 लोग कोविड पॉजिटिव पाए गए। उसके अगले दिन फिर से लोगों का टेस्ट हुआ और फिर से 50 नए लोग पॉजिटिव पाए गए, तो इन्फेक्शन का फैलाव 24 घंटे के दरमियान 100% माना जाएगा, यानी कि रोज़ ये वायरस 100% के रेशियो से लोगों को इन्फेक्ट कर रहा है। तीसरे दिन के टेस्ट में मान लेते हैं 80 लोग पॉजिटिव पाए गए, तो अब ये ग्राफ ये शो कर रहा है कि इस बीमारी के बढ़ने का रेट 80% है। चौथे दिन के टेस्ट में अगर 100 लोग पॉजिटिव पाए जाते हैं तो अब ये आंकड़ा 55% का बनता है। और यही अंतर होता है एक नॉर्मल तरीके से ग्राफ को देखने का और एक एक्सपर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से देखने का, क्योंकि नॉर्मली जब हम ग्राफ को देखते हैं तो हम उसके लीनियर ग्रोथ को देख रहे होते हैं, लेकिन एक एक्सपर्ट उस ग्राफ में एल्गोरिदम को स्टडी करता है। दोस्तों, इन सर्कमस्टेंसेस में हम ऐसा एज्यूम कर सकते हैं कि लॉकडाउन आने वाले कुछ दिनों में रिवर्स हो सकता है। दोस्तों, इस वीडियो के अगले भाग में हम जानेंगे कि ये हर्ड इम्यूनिटी क्या है, जिसके बारे में भी काफ़ी चर्चाएं हो रही हैं, और किस तरह से नेचुरल इम्यूनाइजेशन के जरिए corona virus या किसी भी अन्य वायरस को हम आसानी से डिफाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगली वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि क्या भविष्य में जब कभी कोविड या किसी भी वायरस का इस प्रकार आउटब्रेक होगा तो क्या उसे डिफीट करने के लिए दुनिया भर की सरकारें लॉकडाउन को ही एकमात्र विकल्प की तरह इस्तेमाल करेगी। इसके अगले भाग में हम और भी कई चीज़ों पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।